तो आज हम बात करने वाले हैं तीन स्मार्ट वॉचेस की जिसकी प्राइस लगभग 10,000 से स्टार्ट होती है। 11,999 मतलब 12,000 तक की कीमत पर आपको कौन सी वॉचेस प्रीफरेबल मैं करता हूँ। तो यहाँ पर हम टोटल तीन वॉचेस को कंपेयर करने वाले हैं। Huami Amazfit GTS smart watch, दूसरी जो वॉच है वो है Honor की तरफ से Magic Watch 2 और तीसरी जो वॉच है वो है Huawei की Watch GT 2e Sports। तो यहाँ पर तीन स्मार्ट वॉचेस आपको 12,000 के अंडर में मिलते हैं जो कि अच्छे यहाँ पर है। तो हम आज इसी की कंपैरिजन करने वाले हैं कि कौन सा बेस्ट रहने वाला है। एक तो यहाँ पर पहले Amazfit Fit जो है वो स्टार्टिंग में आता है, जो प्राइस करता है 10,000 मतलब 9,999। तो यहाँ पर स्टार्टिंग का ही अभी हम Huawei Amazfit GTS smart watch के बारे में देखते हैं। तो आपको ये वॉच में स्क्वायर शेप देखने को मिलने वाला है, यहाँ पर राउंड शेप नहीं मिलता, एक स्क्वायर यहाँ पर डिस्प्ले देखने को मिलता है जहाँ पर मेटेलिक बॉडी, एल्यूमिनियम बॉडी देखने को मिलती है। इसका डिस्प्ले साइज लगभग 1.65 इंच का है, AMOLED screen मिलता है, प्लस साथ ही साथ 2.5D का आपको कर्व डिस्प्ले मिलने वाला है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिलता है। तो यहाँ पर डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें और साइज की बात करें तो ओवरऑल जो वॉचेस है इसमें से ये वाला जो वॉच है इसका डिस्प्ले ज़्यादा है और आपको यहाँ पर स्क्रैच रेजिस्टेंस गोरिल्ला ग्लास देखने को मिलता है। एक प्रोटेक्शन के यहाँ पर देख सकते हैं डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर 340 ppi का आपको यहाँ पर रेजोल्यूशन देखने को मिलने वाला है जो कि अच्छा क्लैरिटी आपको दे देगा। और साथ ही साथ कंपनी ये डिक्लेयर कर देती है कि यहाँ पर आपको वॉच में 5 एटमॉस्फेयर मतलब 50 मीटर डेप्थ तक आप यहाँ पर वॉच को वाटर टेस्ट कर सकते हो या फिर वाटर रेजिस्टेंस बोल सकते हो, आपको यहाँ पर प्रोटेक्शन मिल जाता है। और एक तो ये वॉच में आपको लगभग टोटल 12 एक्टिविटीज़ देखने को मिलती है जो कि स्पोर्ट्स एक्टिविटी है, और वो 12 स्पोर्ट्स एक्टिविटी आपको सभी पता है, यहाँ पर स्विमिंग, रनिंग, हाइकिंग वगैरह जो भी आते हैं सारे एक्टिविटीज़ आपको ये वॉच में देखने को मिलने वाले हैं। 12 ही मोड्स आपको मिलते हैं। प्लस आपको यहाँ पर बायो ट्रैकर मिलता है जो कि आपको हार्ट सेंसिंग करे, मतलब आपका real time heart beat ratings बताएगा कि आपका दिल कितनी ज़ोर से धड़क रहा है। तो यहाँ पर real beats AI based technology का यूज़ किया गया है जो आपका हार्ट बीट सेंस कर लेगा। और जो इसके बैटरी बैकअप की बात करें तो 14 दिन का, मतलब जो भी अभी स्मार्ट वॉचेस है हमारे अभी यहाँ पर कंपेयर में वो लगभग 14 दिन का ही बैटरी बैकअप देते हैं। तो एक बेहतरीन बैटरी बैकअप मिलता है, मतलब वन चार्ज में आपको 14 डेज का बैटरी बैकअप मिलता है। या फिर स्मार्ट वॉच की बात कर रहे हैं हम, कोई फिटनेस बैंड की बात नहीं कर रहे हैं, तो स्मार्ट वॉच के लिए आपको ये वॉच में वेयरेबल्स भी मिल जाते हैं, मतलब आप स्ट्रिप्स भी लगा सकते हो और यहाँ पर एडिटेबल विजिट्स भी मिलते हैं। तो अंडर बजट का मतलब आप अगर सोच रहे होंगे फर्स्ट टाइम हो या फिर वॉचेस का थोड़ा एक्सपीरियंस लेना है तो यहाँ पर आपको ये वॉच प्रीफर करूँगा मैं, क्योंकि यहाँ पर 10,000 रुपीज़ में आपको एक प्रोटेक्शन मिल जाता है, एक नॉर्मल सा हार्ट सेंसिंग बोल सकते हैं आप, हार्ट रेट सेंस कर सकते हो, मॉनिटर कर सकते हो कितना यहाँ पर आपका दिल धड़क रहा है।
बस यहाँ पर आपको SpO2 sensor नहीं मिलता, जो कि ब्लड ऑक्सीजन सैचुरेशन के लिए काम आता है, उसकी रीडिंग्स के लिए, और उससे पता चलता है कि आप बीमार हो या नहीं। तो यहाँ पर सिर्फ हार्ट बीट रीडिंग्स पता चलती है, तो हार्ट बीट रीडिंग से भी आप पता कर सकते हो कि मतलब आप बीमार हो कि नहीं। तो अंडर बजट में लुकिंग में भी काफ़ी इसका डिज़ाइन मस्त बना है और थोड़ा अट्रैक्शन सा दिखता है। वाटरप्रूफ भी मिलता है आपको यहाँ पर। स्मार्ट वॉचेस थोड़ा वाटरप्रूफ होना ज़रूरी बनता है, बट कंपनी ने यहाँ पर फोकस किया है 5 एटमॉस्फेयर का आपको 50 मीटर यहाँ पर डेप्थ का वाटर सेंसर या फिर वाटर रेजिस्टेंस आपको यहाँ पर वॉच देखने को मिलती है। तो काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर मेरे ख्याल से अंडर बजट 10,000 की रेंज में ये वॉच थोड़ी बेटर बन जाती है, जिसमें थोड़े बहुत से फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। हाईलाइट अगर करूँ तो यहाँ पर आपको सिर्फ नोटिफिकेशन आएगा जो स्क्रीन पे, और मैसेज का नोटिफिकेशन, कॉल का नोटिफिकेशन। यहाँ पर कोई आप कॉल रिसीव नहीं कर सकते, ना कोई मैसेज सेंड कर सकते हो। तो यहाँ पर बस एक कॉन बन सकता है जहाँ पर एक कमी निकल के आती है कि आपको यहाँ पर सिर्फ नोटिफिकेशन आएंगे जो आप स्क्रीन पर देख सकते हो। और अगर आपने ट्राई किया कॉल रिसीव करने का तो यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो जाता है कॉल की। अगर ब्लूटूथ से कनेक्ट तो होता है बट डिस्कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पर वॉच कॉलिंग के लिए नहीं बना है, यहाँ पर सिर्फ आपका हेल्थ ट्रैकिंग के लिए बना है और आपकी डेली रूटीन एक्टिविटीज ट्रैक करने को। तो अगली वॉच के साथ अगर कंपेयर करें तो यहाँ पर प्राइस ही चेंज हो जाता है, बस थोड़ा सा फीचर ऐड हो जाते हैं और थोड़े बहुत से मोड्स ऐड हो जाते हैं। कुछ ऐड होता है और कुछ कम होता है। कम क्या होता है, यहाँ पर डिस्प्ले आपको मिलता है 1.39 इंच का एमोलेड डिस्प्ले, बट आपको यहाँ पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन नहीं देखने को मिलता। तो यहाँ पर आपके डिस्प्ले को स्क्रैच आने के बहुत चांसेस है। और ये वॉच राउंड शेप में है, वो स्क्वायर शेप में थी। तो यहाँ पर डिफरेंस मतलब अभी पूरा डिफरेंस देखें तो यहाँ पर कलर्स में भी कलर्स डिफरेंस देखने को मिलते हैं, बट यहाँ पर सिमिलर फीचर्स आपको यहाँ पर सारे मिल जाते हैं, बस थोड़े से एडेड कर देते हैं। आपको एम्बिएंट लाइट सेंसर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आपका जो वॉच है वो ऑटो ब्राइटनेस पे सेट हो सकता है। मोबाइल का ऑटो ब्राइटनेस यूज करते हो वैसे आप वॉच में ऑटो ब्राइटनेस यूज कर सकते हो। इसमें भी आपको हार्ट रेटिंग सेंसर वगैरह सब मिलता है, बट आपको यहाँ पर SpO2 का सेंसर देखने को मिलता है, जो कि क्या करता है आपका जो डिटेक्शन होता है हार्ट का, जैसे आपने अस्पताल में देखा होगा यहाँ पर एक क्लिप सा लगाते हैं तो उससे आपका हार्ट बीट्स पता चल रहा है, आपका ब्लड का कितना धड़कना है वो सब यहाँ पर पता चल जाता है। तो 70 to 89 का हार्ट बीट्स अगर आया तो यहाँ पर थोड़ा सा मेडिकल अटेंशन देना पड़ता है, बट अगर 70 से नीचे आ गया तो आप बीमार हो, यहाँ पर ऐसे डिटेक्ट हो जाता है। तो SpO2 का सेंसर यही काम करता है कि आपका जो खून का ब्लड ऑक्सीजनेशन सैचुरेशन है वो सब चेक करता है, जो कि फिलहाल के लिए अभी जो एनवायरनमेंट है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। तो यहाँ पर आप मॉनिटर कर सकते हो आपका पूरा डेली रूटीन का एक्टिविटीज़, आपके बॉडी का कितना चले, आप कितना कैलोरीज बर्न किया। और यहाँ पर अगर देखें वॉचेस में प्ले म्यूजिक वगैरह प्लेबैक कर सकते हो, बस यहाँ पर आपको कुछ इंटरनल स्टोरेज देखने को नहीं मिलता।
स्टाइलिश डिजाइनिंग मिलती है थोड़ी सी, हाँ यहाँ पर थोड़ा बहुत सा मेटेलिक यूज़ किया गया है। यहाँ पर कंपनी ने दावा नहीं किया मतलब वाटरप्रूफ है, कंपनी ने सिर्फ यहाँ पर बताया कि स्विमिंग एक्टिविटीज़ ओपन स्विमिंग में भी यह काम कर जाएगा और एक्चुअल में यहाँ पर करता है। बट यहाँ पर स्मार्ट वॉचेस जो अभी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के लिए बने वो ऑलमोस्ट वाटरप्रूफ ही बनते हैं। तो ये वॉच में आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो है किरिन का A1 processor, जिसकी वजह से आपका यहाँ पर बैटरी बैकअप भी अच्छा बढ़ जाता है। Huawei की तरफ से किरिन का A1 जो प्रोसेसर है वो फर्स्ट एवर बिल्ड है स्मार्ट वॉचेस के लिए, जिसकी वजह से जहाँ पर आपको डिज़ाइन एंड पावर देखने को मिलता है एक एल्गोरिदम 2.0 Huawei की तरफ से। बैटरी बैकअप आपको मिलती है 2 ही हफ्ते, मतलब 14 दिन तक आप कोई भी यहाँ पर स्मार्ट वॉच में देख सकते हो। और यहाँ पर SpO2 monitoring sensors मिलता है जो कि एक डिफरेंस बना देता है कि आपको ये स्मार्ट वॉच खरीदने के लिए। बट यहाँ पर मैं बोलूँ तो यहाँ पर सिमिलर टाइप का अगर देखे तो यही वॉच आपको और एक प्रोडक्ट में मिलती है, मतलब ऑनर की मैजिक में। तो अगली जो वॉच है हमारी ऑनर की मैजिक वॉच 2, तो ये जो वॉच है यहाँ पर आपको सिमिलर स्पेसिफिकेशन देखने को मिलता है, इवन प्रोसेसर भी, इवन थोड़ा सा डिज़ाइन यहाँ पर बोल सकते हैं सिमिलर लुक देता है। बट आपको इस वॉच में काफ़ी बेहतरीन फीचर मिलता है जो कि है ब्लूटूथ कॉलिंग का। जी हाँ, आप यहाँ पर ब्लूटूथ कॉल रिसीव कर सकते हो, उसको रिकॉर्ड कर सकते हो, यहाँ पर होल्ड भी कर सकते हो, कॉन्टैक्ट लिस्ट देख सकते हो, बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, कॉल कट भी कर सकते हो। इसमें आपको इनबिल्ट माइक एंड स्पीकर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आप कॉल रिसीव एंड कट कर सकते हो। तो यहाँ पर भी आपको सिमिलर स्पेसिफिकेशंस देखने को मिलता है जो आपको Huawei Watch 2 में देखने को मिलता है स्पोर्ट्स वॉच में। और यहाँ पर भी आपको सिमिलर रेजोल्यूशन वाला या फिर सिमिलर डिस्प्ले साइज देखने को मिलता है 1.39 इंच का, जिसमें AMOLED screen मिलता है जो कि अच्छी खासी क्लैरिटी दे देगा आपको। 14 दिन की ही बैटरी बैकअप है, 15 मोड्स इसमें भी आपको मिलते हैं। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन नहीं मिलता, बट वाटरप्रूफ वॉच है। Huawei की वॉच में भी आपको एयर प्रेशर सेंसर्स मिलता था, यहाँ पर Huawei में भी आप स्ट्रेस कंट्रोल कर सकते थे, स्ट्रेस डिटेक्ट कर सकते हो। और आपको Honor में भी स्ट्रेस लेवल का यहाँ पर आपको डिटेक्शन मिल जाता है, जिसकी वजह से आप अपना जो अगर स्ट्रेस में हो तो वो डिटेक्ट कर लेगा कि आप स्ट्रेस में हो, और स्ट्रेस रिलीफ करने के लिए भी है ये वॉच हेल्प भी करेगा। तो काफ़ी बेहतरीन आपको यहाँ पर ये वॉच मिलती है। तो यहाँ पर तीनों वॉचेस में आपको GPS देखने को मिलता है, हालांकि अलग अलग ब्रांड्स के अलग अलग एक्यूरेसी होती है, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज है सारे जिसमें आपको GPO accuracy यहाँ पर काम करने को मिलने वाले हैं। और यहाँ पर जो डिटेल्स हाईलाइट करते हैं कि आपको स्ट्रेस लेवल जो है वो 24 आवर्स का पूरा आपका स्ट्रेस लेवल कैलकुलेट करेगा, आपको हेल्प करेगा स्ट्रेस रीडिंग सेंसर से। तो आपको एक हेल्दी बॉडी रखने के लिए काफ़ी मदद करेगी ये वॉच ऑनर की मैजिक वॉच 2।
तो यहाँ पर 455 mAh की बैटरी बैकअप है जो कि 2 हफ्ते तक चल जाएगी। यहाँ पर काफ़ी बताया है 2 हफ्ते तक ही ऑलमोस्ट चलती है। इसमें भी आपको SpO2 sensors देखने को मिलने वाला है जो कि आपका जो ब्लड ऑक्सीजन सैचुरेशन लेवल है वो पता कर लेगा। स्टेनलेस स्टील यूज़ किया गया है इस वॉच में, तो काफ़ी बेहतरीन। और यहाँ पर भी आपको बहुत सारे कलर्स डिफरेंस देखने को मिलने वाले हैं, वेरिएबल स्ट्रिप्स मिलते हैं। स्पेशल बात और एक आती है कि आपको यहाँ पर इनबिल्ट माइक स्पीकर तो मिलता ही है, बट आपको ये वॉच में इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिलता है जो कि 4 GB का है, जिसमें आप 2 GB music के लिए यूज़ कर सकते हो, ऑफलाइन म्यूजिक के लिए। तो यहाँ पर एक बेस्ट फीचर बन जाता है कि इनबिल्ट ही आपको ये वॉच के जो म्यूजिक सिस्टम्स है वो आप यूज़ कर सकते हो। तो अगर ओवरऑल देखें तो देखिए यहाँ पर 10,000 के जो बजट रेंज में आपको एक स्पेशल यहाँ पर स्मार्ट वॉच लेनी है जो आपको एक एक्टिविटी सब कुछ ट्रैक कर ले, एक एक्सपीरियंस दे दे कि वो स्मार्ट वॉच कैसे एक्चुअल में काम करती है, क्या एक्चुअल में इतना इफेक्ट पड़ता है, क्या बॉडी इफेक्ट में, क्या एक्चुअल में स्टेप्स कैलोरीज वगैरह जो है बर्न करती है वगैरह सब। आपको अगर एक स्टार्टिंग ही करना है तो आप Huami की Amazfit try कर सकते हो। यहाँ पर काफ़ी बेहतरीन स्मार्ट वॉच यहाँ पर अंडर बजट में आपको मिलती है और दिखने में भी काफ़ी कूल लगती है और थोड़ा स्टाइलिश लुक मिल जाता है आपको, थोड़ा बड़ा डिस्प्ले भी है, प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। तो बाकी की अगर मैं 12,000 की प्राइस पे जाऊँ तो दो वॉचेस आपको देखने को मिलते हैं। तो दोनों वॉचेस में से मैं अगर कोई सजेस्ट करूँ तो मैं प्रेफर करूँगा Honor का Magic Watch 2, क्योंकि यहाँ पर अच्छे से फीचर आपको मिलता है, इंटरनल स्टोरेज और आपको मिलता है यहाँ पर कॉल रिसीव और डिक्लाइन करने का ऑप्शन। तो बेस्ट यहाँ पर मुझे लगता है कि इंटरनल स्टोरेज भी मिलता है, कॉल रिसीव एंड कट करने का ऑप्शन भी मिलता है और बहुत सारे कॉन्टैक्ट लिस्ट वगैरह एक्सेस करने का ऑप्शन मिलता है। ब्लूटूथ के जरिए आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हो और यहाँ पर मॉनिटर कर सकते हो SpO2 के सेंसर्स। तो यहाँ पर ओवरऑल मैंने जो भी रिसर्च किया है तो यहाँ पर Honor का Magic Watch 2 मुझे बेस्ट लगता है 12,000 की रेंज में। तो बाकी के जो वॉचेस है जो आते हैं थोड़े महंगे महंगे, बट वो तो है ही, बट अंडर 12 के यहाँ पर Honor का Magic Watch 2 बेस्ट लगता है। तो ये था ओवरऑल वॉचेस के कंपैरिजन। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद है, अगर पसंद आए तो जरूर से लाइक बटन को हिट कीजिए। अगर आपको कोई सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो, मैं सारे सवाल के जवाब देता हूँ। And do share this video to subscribe to GTECHS, और हाँ साथ साथ घंटे भी दबा देना। बाय।